हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert double six पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं कि मैं कैंडल वैक्स रीडिंग करने जा रही हूँ और आज मैंने टॉपिक लिया है कि आपके पार्टनर किस एनर्जी में हैं आपको लेकर। और <clears throat> मेन टॉपिक जो है मैंने ये चूज़ किया है कि आपके साथ वो मतलब किस, आप आज उनके irade क्या हैं मतलब, ठीक है। तो करंट एनर्जीज़ और irade मैं चेक करने जा रही हूँ कि उनकी फीलिंग्स आज क्या है और आज उनके irade आपके लिए क्या हैं, ठीक है। तो चलिए मेरे साथ बने रहिए, एक जनरल रीडिंग मैं आप सभी के लिए करने जा रही हूँ। रीडिंग में जाने से पहले बताना चाहती हूँ कि अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस में मैं करती हूँ, ठीक है। एक या दो क्वेश्चन के लिए मैं रीडिंग लेती ही नहीं हूँ, मेरे जो चार्जेस हैं बहुत कम है, तो मैं फुल रीडिंग उसमें आपको प्रोवाइड करती हूँ। उसमें नियरेस्ट फ्यूचर भी आता है आपका, ठीक है। और एक वीडियो बना के मैं आपके व्हाट्सअप नंबर पे भेजती हूँ। इस तरह की मेरी रीडिंग्स होती हैं। और इसके अलावा आप इंडिया से बाहर भी हैं तो बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस पे आप रीडिंग करा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। सबसे पहले अपने इष्ट देव को याद कीजिए, फिर अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए। ऑल राइट, स्टार्ट करते हैं गाइज कैंडल वैक्स रीडिंग। सबसे पहले आज ऑरेंज फ्लावर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। आप सभी को मेरी तरफ से जन्माष्टमी की शुभकामनाएं। एक सिंदूरी कलर आज बहुत इंपॉर्टेंट होगा। सिंदूरी कलर जानते हैं आप, जैसे कोई ऑरेंज कलर मतलब, ठीक है, जिसमें थोड़ा सा रेड मिक्स होता है, वो सिंदूरी है, ठीक है। आज मैंने टॉपिक लिया था, उसको एक बार फिर डिस्कस कर लेते हैं। ये टॉपिक था कि आज उनकी करंट एनर्जीज़ क्या हैं आपके लिए, ठीक है। आज उनके irade क्या हैं आपके लिए और करंट एनर्जीज़ क्या हैं, ठीक है। तो मेरे साथ बने रहिए। ऑल राइट, सबसे पहले स्टार साइन की बात करते हैं। सबसे पहले कोई पाइसेस हो सकता है, एरीज हो सकता है, एक्वेरियस हो सकता है, ठीक है। लियो मुझे यहाँ पे कोई दिख रहा है, सेजिटेरियस, विर्गो, ये स्टार साइन है, लेकिन कुछ भी हो सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपका स्टार साइन नहीं बोला है तो वो नहीं होगा, ठीक है। ये आपसे रीडिंग फिर भी मैच हो सकती है और मेरी हमेशा रीडिंग्स Timeless होती हैं, आप जब भी देखेंगे आपको मैच करेगी, ठीक है। कोई सी भी रीडिंग खोल के देख सकते हैं आप। देखिए, एक तो बात मुझे एनर्जी में लग रही है कि आज आपके पार्टनर आपसे बहुत पैशनेट है, ठीक है। मुझे लगता है या तो बहुत ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं आपको, या किसी बात को कहना चाहते हैं बहुत, मतलब इनके मन में क्रेविंग सी उठ रही है किसी बात को कहने की, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। कोई गुड न्यूज़ हो सकती है, कोई आपके लिए प्रपोजल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये कुछ ना कुछ बात आपको बहुत स्ट्रांगली कहना चाहते हैं, ठीक है। ये ये आपको मुझे लगता है कि कोई हिंट भी देना चाहते हैं, ऐसा मुझे लगता है कि कोई बात करने का हिंट या किसी भी तरह जिस तरह से आप बात करना चाहते हैं। देखिए situation third party fourth party कुछ भी हो, हम उसको डिस्कस नहीं करेंगे, हम सिर्फ डिस्कस करेंगे कि वो उनकी एनर्जी क्या है करंटली और उनके irade क्या हैं आज, ठीक है। आज उनके irade आपके लिए क्या हैं, यही मेरा रीडिंग का टॉपिक होगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये कुछ बात करना चाहते हैं और जैसे क्लियर कट इन साइन मिल रहे हैं आपको, ठीक है, ऐसा मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। ये जैसे नई ऊर्जा में, यानी कि इनमें बहुत एक्टिवनेस मैं देख पा रही हूँ, थोड़ा फ्रेश फील हो रहे हैं। या तो इनके कोई जैसे कोई थे ना हेल्थ इश्यूज़ थे छोटे मोटे, वो ख़त्म होके ये एक नई ऊर्जा में यानी कि फ्रेशनेस फील कर रहे हैं, ठीक है। या कुछ लिटरली किसी ने कुछ करा है जिससे कि या अगर योगा एक्सरसाइज करते होंगे तो डेफिनेट में एक मतलब जैसे एक्टिवनेस मैं देख पा रही हूँ इनकी बॉडी में, ठीक है। ये मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं, लेकिन बहुत एनर्जेटिक और बहुत ही बहुत ही ग्रेट वाइब से आपको याद कर रहे हैं, ठीक है। ये कुछ बताना चाहते हैं, जैसे कि मैंने पहले ही कहा, कुछ बातें इनके दिमाग में आपके लिए बहुत क्लियर हैं और एक क्लियरिटी के साथ कुछ बताना चाहते हैं। एक गुड न्यूज़ आपके पास आने वाली है। ये गुड न्यूज़ आपके इनके जॉब से संबंधित भी हो सकती है, ठीक है। क्योंकि मुझे यहाँ पे लग रहा है कि कोई ना कोई मतलब जैसे करियर, करियर जैसे <clears throat> करियर करियर जो होता है ना किसी इंसान का, जब थोड़ा सा भी बढ़ने लगता है, स्टेबल होने लगता है, तो इंसान थोड़ा सा फ्लर्ट एनर्जी में आता है कि मुझे चिंता नहीं है अब, ठीक है, मेरा करियर स्टेबल है। <clears throat> तो वही इस सिचुएशन में यहाँ पे देख पा रही हूँ, कोई न्यूज़, कोई जैसे कोई कोई न्यूज़ है, कोई अच्छी बात है जो कि आपको आपसे मिलकर डिस्कस करना चाहते हैं, आपको कुछ बताना चाहते हैं, ठीक है। ये ये कोई सेलिब्रेशन वाली ऊर्जा भी हो सकती है। ये हो, हो सकता है कि आपके पास कोई मैसेज आए जब ये आपको मीटिंग करने का भी सोचें, ठीक है। तो कोई मीटिंग वाली बात इनके दिमाग में आ रही है कि आपको मीटिंग करके कुछ बताया जाए और ये वाकई कोई गुड न्यूज़ होगी, ठीक है। देखिए मुझे लगता है कि बहुत से लोग मतलब जैसे कहते हैं ना कि पास में भी रहते हैं और कुछ लोग दूर भी रहते हैं, तो लॉन्ग डिस्टेंस आपका एक दो दिन में ख़त्म होने वाला है, ये डेफिनेटली आपसे मिलने वाले हैं। मुझे लॉन्ग डिस्टेंस बहुत लोगों का दिख रहा है, लेकिन अगर आप आसपास भी रहते हैं तो ये आपसे मीटिंग के लिए कोई ना कोई आपको जैसे हिंट दे रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। एक्चुअली आपके साथ सेलिब्रेट करने का इनका मन है और कोई डेट पे आप जा सकते हैं, ठीक है। और ये डेट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी और बहुत ज़्यादा खुश भी करेगी आपको दोनों को, ठीक है। लिटरली कुछ किसी चीज़ का मतलब कोई सेलिब्रेशन में मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जैसे कोई फूलों की बहार, ऑरेंज कलर के फूल फ्लावर की बौछार हो रही है, ठीक है। बारिश में कोई लिटरली कोई ट्रैवलिंग कर रहा है, ऐसा भी मुझे यहाँ पे दिख रहा है। तो ट्रैवलिंग के दौरान ये आपको अपने साथ ले जाना चाहते हैं। और देखिए किसी किसी की तो देखिए मुझे ऐसा भी लग रहा है किसी का बर्थडे है, किसी कोई सेलिब्रेशन है जिसमें आप दोनों एक साथ मिल रहे हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है। लिटरली ऐसा लग रहा है कि कहीं यात्रा कर रहे हैं आप दोनों एक मीटिंग के लिए, ठीक है। आ, मुझे इनके विचारों में ऐसा लग रहा है कि ये आपको बहुत बहुत एडमायर कर रहे हैं और किसी चीज़ को लेके बहुत खुश फील कर रहे हैं कि अब मेरा रीयूनियन होने वाला है। ऐसा उनको फील हो रहा है कि अब मेरा आपके साथ मिलन होने वाला है या फिर रीयूनियन होने वाला है, ऐसी इनकी वाइब्स मुझे यहाँ पे यहाँ पे आ रही है।
देखिए आपकी सिचुएशन मुझे सबसे बड़ी बात ये लग रही है कि आपके पेरेंट्स नहीं मानते, ठीक है? आप में कास्ट इश्यूज़ अलग है इसलिए आपके पेरेंट्स नहीं मान रहे, लेकिन फिर भी आप होपफुल हैं, ठीक है? कुछ लोगों का मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोबारा मैरिज करना चाहते हैं, ठीक है? ये सिचुएशन अलग अलग होगी सबके लिए। लेकिन जो भी हैं आपके पार्टनर जो हैं आपसे बहुत होपफुल हैं और ये कहीं ना कहीं आपसे पैचअप या रीयूनियन करना चाहते हैं। इनके माइंड में देखिए आपके लिए लॉयल्टी है और इनके माइंड में आपके लिए बहुत वैल्यू ये कहीं ना कहीं आपको देखते हैं कि आप बहुत अच्छे और इंटेलिजेंट पर्सन हैं, ठीक है? आप जो भी, जो कुछ भी कर रहे हैं सोच समझ के कर रहे हैं और आप जो डेट पे जाते हैं तब भी आप ये कहते हैं कि ये जो इंसान है आप पे बहुत भरोसा करता है, ये लॉयल्टी आपकी जानता है, आपने इस रिलेशनशिप में बहुत कुछ किया है और सहा भी है। इनकी तरफ से कई बार इग्नोरेंस आपने फील की है, लेकिन फिर भी आप इस रिलेशनशिप को बनाए रखने के लिए डटे रहे। तो ये इनकी बातें जो है, आपकी बातें इनको बहुत अच्छी तरह याद है और ये कभी भूलना नहीं चाहते आपको, ठीक है? ये ये कोई देखिए गिफ्ट भी आ सकती है, मुझे लगता है कि कोई ऑरेंज कलर का बुके हो सकता है, ऑरेंज कलर की कोई चीज़ आपने पहनी हो तो बहुत बढ़िया है, ठीक है? मैं यहाँ पे बहुत ही जैसे कहते हैं ना सिंदूरिया कलर आज बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। <clears throat> ये जैसे जैसे दिन बीतते जा रहे हैं आपको बहुत मतलब मिस कर रहे हैं और ये कोई गुड न्यूज़ देने वाले हैं। बार बार गुड न्यूज़ की वाइब्स आ रही है। इनकी करंट फीलिंग्स कहो तो ये देखिए सबसे पहले तो मुझे ये लग रहा है कि आपसे रीयूनियन चाहते हैं, ठीक है? एक क्लियरिटी के साथ आपके साथ रिलेशनशिप में एक नयापन आने वाला है, ऐसा मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। इनकी ऊर्जा ऐसी है कि ये अब आपसे दूर नहीं रह सकते। ये कहते भी होंगे कई बार आपका मैसेज या कॉल आता है तो उसमें ये कहते होंगे यस आप कब मिल रहे हो, ठीक है? इनकी डिज़ायर्स आपके लिए बहुत हैं, आपके लिए कुछ करने की डिज़ायर्स भी हैं, ठीक है? आपके लिए कोई बुके ही नहीं बल्कि कोई गिफ्ट भी आ सकता है, लिटरली कोई बर्थडे है आपका, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। तो स्पेशल इस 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 दिन को ये बहुत स्पेशल बना, बनाना चाहते हैं ताकि आपको हमेशा याद रहे। देखिए इनकी करंट फीलिंग्स में ये भी है कि कहीं ना कहीं आपके साथ ट्रैवलिंग करना चाहते हैं, ठीक है? मैंने ट्रैवलिंग का बोला था पहले भी, लेकिन अभी भी मुझे ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये ट्रैवलिंग करना चाहते हैं आपके साथ। और जैसे कोई, जैसे लिटरली कोई अपने घर वालों से किसी को मिला रहा है, ठीक है? ये भी मुझे यहाँ पे लग रहा है, या कोई भाई या सिस्टर इससे कोई प्रपोज़ करवा रहा है, ठीक है? मतलब इनसे कोई मिलवा रहा है आपसे, आपके रिलेशनशिप में एक नई ऊर्जा यानी कि आपको इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, ठीक है, सबसे। ऐसा मुझे यहाँ पे बहुत से लोगों के लिए लग रहा है। कोई नयापन देख पा रही हूँ और डेफिनेटली एक एक जैसे कोई इनमें विश्वास आता जा रहा है, कॉन्फिडेंस आता जा रहा है, कॉन्फिडेंस लेवल इनका बढ़ रहा है। ये हमेशा देखिए ये चाहते हैं कि इनके घर में मुझे लगता है कि ये सबसे करता धरता है, ये बड़े हैं सबसे, और इनको ये फील होता है कि मैं किसी भी एनर्जी में अपने घर वालों का मतलब जैसे मैनिपुलेशन या अपना कोई दबदबा नहीं बनाऊँगा, ठीक है? मतलब अपनी बातों को किसी पे थोपूँगा नहीं। ये सबकी राय से और सबकी खुशी से चलने वाले इंसान हैं। ये आपको भी बहुत खुश रखना चाहते हैं, लेकिन इनकी, मैं ये बता दूँ, इनकी एनर्जी ऐसी है कि इनकी बात जो है घर वाले कभी टाल नहीं सकते, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है, क्योंकि इनको, इनके घर वाले इनको बहुत समझदार मानते हैं और ये कभी भी नहीं चाहते कि ये घर वाले आपके जो है, आपके रिलेशनशिप में मना करेंगे, ऐसा भी ये सोचते हैं। ये उनको भी बहुत जल्दी क्लियरिटी देने वाले हैं इस बात की कि आपके साथ ये नया रिश्ता जोड़ना चाहते हैं। ये मुझे सेकंड मैरिज किसी की लग रही है, ठीक है? जो भी सिचुएशन है, कोई डिवोर्स है, किसी का सेकंड मैरिज है, कोई लिटरली रीयूनियन चाहता है, कोई लिटरली अनमेरिड है, तो डेफिनेटली आपकी बातें आगे बढ़ रही है। प्रपोजल आपके पास बहुत है, लेकिन आपने इन्हीं को सजेस्ट किया है, ठीक है? <clears throat> देखिए लिटरली मुझे किसी का नाम पी से स्टार्ट होता हुआ नज़र आ रहा है। पी लेटर की एनर्जी आई है, ठीक है? ए भी मुझे यहाँ पे दिख रहा है, किसी के लिए जी दिख रहा है, किसी के लिए आर दिख रहा है, एल भी मुझे यहाँ पे बहुत से लोगों के लिए दिख रहा है, ठीक है? तो जो जो मुझे दिखाया है उससे आपका अल्फ़ाबेट से आपका नाम शुरू हो सकता है। इनकी आपकी एज या तो बहुत हाई फाई है, यानी कि चालीस से ऊपर है, या फिर आप बहुत जैसे कोई थर्टी से नीचे नीचे ही हैं, ठीक है? ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है। एज का कुछ एज का कोई इशू नहीं है, कुछ भी हो सकती है एज। मुझे देखिए वो बहुत ही प्यारा एक फ्लावर जो कि देखिए मुझे सन की ऊर्जा बार बार दिखाई दे रही है। मुझे ऐसा लगता है कि आपके पास बहुत जल्दी इस बात की क्लियरिटी आ जाएगी कि ये चाहते क्या हैं। अभी तक आपने बहुत वेट किया है, बहुत पेशेंस किया है और इनकी बातों का जो वेट आपने किया है ना उसका फल आपको मिल रहा है, ठीक है। मुझे लगता है कि मेरे व्यूअर जो है बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपने पार्टनर्स को और इसी वजह से आपको कुछ फल इस बात का मिलने वाला है कि जो आपकी मैनिफेस्टेशन है वो एक्सेप्ट कर ली गई है। भगवान की दुआ में जो आप मांगते हो ना उसको एक्सेप्ट कर लिया गया है। अब ये काफ़ी कुछ आपको क्लियरिटी देने वाले हैं। अभी तक ये इन्होंने कुछ खुल के बताया नहीं होगा, लेकिन इनके irade देखिए मैं बताती हूँ आपको। इनके irade फर्स्ट ऑफ ऑल ये हैं कि आपके इनके घर वालों को मनाना सबसे बड़ी प्रायोरिटी मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि ये घर वालों को मनाना चाहते हैं। उसके बाद आपको भी आपको भी कुछ बातें क्लियर कट कहना चाहते हैं, यानी कि ये ऐसे इंसान हैं जो कि आपको अपनी सिचुएशन में समझाना चाहते हैं कि आपको कैसे रहना पड़ेगा इनके साथ, ठीक है। ये कोई कंडीशन नहीं है, बल्कि ये आपकी विल पावर है कि मतलब आप इनके साथ रहोगे तो डेफिनेटली आपके ऊपर ये कॉन्फिडेंस है कि ये आप जो करोगे वो इनके साथ रहोगे तो सब कुछ अच्छा होगा, ये आपको मना लेंगे किसी भी तरह। देखिए इनके इरादों में एक बात और दिख रही है कि इनके irade ये हैं कि इनकी फैमिली आपकी फैमिली से बिल्कुल सही तरीके से रहे और कोई लड़ाई झगड़े नहीं हो। आपका रियूनियन जब होगा तो सबकी खुशी से होगा, ये अकेले खुश रहना नहीं चाहते क्योंकि ये बहुत रेस्पॉन्सिबल पर्सन है, आ, घर में बड़े हैं तो डेफिनेटली इनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा बनती है। ये सबको खुश रख के चलने वालों में से हैं। ये माई वे और हाईवे चलेंगे, आपकी नहीं सुनेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं आपके लिए कोई गुड न्यूज़ आने वाली है।
ये देखिए आपने गाना सुना होगा, तुम मिले दिल खिले, ऐसा वाला सॉन्ग जो है वो आज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और जीने को क्या चाहिए। तो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं आपको और मेरे जो व्यूअर हैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, इनको ऐसा लगता है। आप कोई कहा भी होगा इन्होंने आपको कि आप कोई जैसे कोई हीरोइन है या कोई हीरो है, ठीक है, इस तरह से आपकी प्रशंसा में दो शब्द या बहुत सारे शब्द कहते हैं, ठीक है। ये देखिए ये इनकी एनर्जी ऐसी है कि ये फ्री माइंडेड हैं, लेकिन ये जब बोलते हैं तो इनको मतलब बोलने में इस तरह की जो भी इनके मन में आता है वो सच सच बोलते हैं। ये दिल के खुले इंसान हैं, ठीक है, खुलकर बोलते हैं, कभी भी चीज़ें छुपाते नहीं हैं। और ये यहाँ पे देखिए अगर छुपाना भी हुआ तो बहुत कम चीज़ें ऐसी होगी जो इनके मन में रहती हैं, उगल ही देते हैं। <clears throat> इसके अलावा मुझे इनका नेक्स्ट एक्शन ये दिख रहा है कि देखिए सबसे पहले तो मुझे लग रहा है कि आपसे मीटिंग करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बता दिया कि कोई गुड न्यूज़ देने वाले हैं, आपसे मीटिंग होने वाली है और जो बातें इनके दिल में चल रही है वो अब ये खुल के आपको बोलना चाहते हैं। तीसरी बात मुझे यहाँ पे ये लग रही है कि इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, तो यहाँ पे बहुत से लोगों का रीयूनियन मुझे यहाँ पे दिख रहा है। इसके अलावा मुझे ये भी दिख रहा है कि बहुत से लोगों का रिश्ता फिक्स हो सकता है। लेकिन यहाँ पे देखिए कुछ ना कुछ ऐसा है इनके इर्द गिर्द कोई ऐसा इंसान है जो कि ये अपोज भी करेंगे, ठीक है, जिसको ये बताना चाहते हैं कि जो इनका रिश्ता है बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारा है, तो ये उसको बिगाड़ने नहीं देना चाहते, लेकिन कोई इनके फेवर में नहीं है, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। कोई एक इंसान ऐसा है इनके इर्द गिर्द जो कि इनकी बातों को सही नहीं मानता, ठीक है, कि आपके साथ रिलेशनशिप में है, ये सब मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट लोगों को पता है, लेकिन फिर भी ये एक इंसान है जो कि आप लोगों के रिलेशनशिप को नहीं चाहता, ठीक है। मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, लेकिन उस एनर्जी को भी ये जैसे कि इन, इनकी पावर जो है ये इनका गलत इस्तेमाल नहीं करना चाहते। बड़प्पन होने की जगह ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को जानते हैं और सबको मना के चलना इनकी वो है, ठीक है। ये अपनी विल पावर को यूज़ करके कहीं ना कहीं उनको समझाने की कोशिश करेंगे। एक बात और नज़र आ रही है मुझे आपकी रीडिंग में कि कोई ना कोई आपका हेल्प भी करेगा। जैसे कोई अपोज़ कर रहा है तो कोई ना कोई आपका फेवर भी करेगा। कोई है आप इनके ब्रदर हो सकते हैं, आपके सिस्टर हो सकती है, इस तरह की एनर्जी दिख रही है, ठीक है। ये कोई ना कोई इंसान जो है आपके रिलेशनशिप में हेल्पफुल है, ठीक है। और बहुत से लोग यहाँ पे सपोर्टिव रहेंगे आपके, ठीक है। एक अगर इंसान अगर अपोज में है तो बहुत सारे लोग आपके रिलेशनशिप को सपोर्ट भी करेंगे। देखिए कोई भी रिलेशनशिप वर्क जब भी करता है जब आप एक दोनों की एनर्जी साथ हो। जैसे एनर्जी का साथ का मतलब ये होता है कि जब आप किसी से एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा कर रहे हैं तो वो भी आपसे कुछ एक्सपेक्टेशन रखता है, ठीक है। रिलेशनशिप को चलाने के लिए एक हाथ से ताली नहीं बजानी चाहिए, दोनों हाथ से बजाना पड़ता है और इसी बात को आप समझना पड़ेगा आप दोनों को, ठीक है। थोड़ी स्ट्रगल मैं आपके रिलेशनशिप में देख पा रही हूँ क्योंकि यहाँ पे बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो कि आपके रिलेशनशिप के खिलाफ हैं। मैंने कहा एक, लेकिन आपकी तरफ से भी मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है, मेरे व्यूअर की तरफ से। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों को जब एडजस्टमेंट करने पड़े तो थोड़े से अपने मन को शांत रख के करिएगा, गुस्से और जैसे लड़ाई झगड़े से दूर रहिएगा, मनाने के लिए कोई दूसरा तरीका अपनाइएगा, ठीक है। इस तरह से मैं यहाँ पे बोलूँगी।
इनका नेक्स्ट एक्शन यही है कि कहीं ना कहीं आपके घर वालों से बात करने वाले हैं, अपने घर वालों से बात करने वाले हैं और चाहते यही हैं कि आपके रिलेशनशिप में एक नई ऊर्जा आए, ठीक है? यहाँ पे बहुत से लोग एक जैसे क्लियरिटी के साथ आगे बढ़ेंगे कि अब हमको क्या करना है। मुझे लगता है कि आपको पहले ही बता चुके हैं कि प्लानिंग क्या है इनकी, ठीक है? ये बहुत ज़्यादा माइंडेड व्यक्ति हैं और बहुत रिस्पॉन्सिबल है। जब ये किसी को भी दुखी नहीं करना चाहते, ना तो आपके पेरेंट्स को ना इनके पेरेंट्स को, सब चीज़ें बहुत अच्छे से करना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। और आपको भी इनको इन्होंने बहुत कुछ समझाया होगा इस बारे में, <clears throat> इनके घर वालों के बारे में, ठीक है? मुझे लगता है लिटरली किसी की यहाँ पे शादी दिखाई दे रही है, लेकिन सबके लिए नहीं होगा, ठीक है? बिल्कुल खुश मत होइएगा। कुछ कुछ के लिए मुझे ऐसा लगा है कि आपका जो भी आप जिनसे डील कर रहे हैं वो डेफिनेटली कुछ वर्क करेंगे आपके रिलेशनशिप में और ये वर्क आगे तक चलेगा, ठीक है? यानी कि आपको लॉन्ग डिस्टेंस होगा तो ख़त्म हो जाएगा, आपकी शादी अगर फिक्स नहीं हो तो वो फिक्स होने वाली है, लेकिन सबसे डिफ़र करेगी ये चीज़ें, ठीक है? अब देखिए तीन मैसेज मैं लास्ट के लूँगी, वो आपके लिए है, ठीक है? आपके पार्टनर आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं आज के दिन, ठीक है? सबसे पहले तो मैं बहुत जल्दी मिलने आ रहा हूँ, ठीक है? ये वाला मैसेज आया मुझे, ठीक है? आपसे अगर रेजोनेट करती है रीडिंग तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ठीक है? ये तीन चीज़ें मैं भी आपसे कहूँगी। <laughs> चलिए देखते हैं कि नेक्स्ट मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि ये डेफिनेटली चाहते यही हैं कि कहीं ना कहीं आप भी इनके साथ चलें, यानी कि थोड़ा एडजस्ट करने के लिए बोल रहे हैं। तो ये यहाँ पे ये समझाना चाहते हैं कि जानम तुमको एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है? ये सेकंड मैसेज हो गया। और थर्ड और फाइनल मैसेज मुझे ये मिला है कि आपको ये अपनी ज़िंदगी में हर हाल में पाएंगे, ठीक है? तो ये आपके लिए बहुत अच्छी और गुड, एक गुड न्यूज़ हो सकती है। आपको ये हर हर हाल में अपनी ज़िंदगी में पाएंगे। तो ऐसे ऐसे मुझे यहाँ पे फील हो रहा है कि ये बहुत जल्दी आपको गुड न्यूज़ इसी बात की देने वाले हैं कि आपके साथ इनका रिश्ता फिक्स हो जाए, ठीक है? तो आज की रीडिंग में बस इतना ही। मैं नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ आपको, इसलिए आप मेरा वेट कीजिएगा। मैं और रीडिंग्स बहुत जल्द लेके आऊँगी आपके लिए। Thank you so much. कोई सजेस्ट करना चाहते हैं कोई भी टॉपिक तो कर सकते हैं। मेरी वीडियोस पे आपका बहुत बहुत वेलकम है, ठीक है? इसी के साथ कोई सजेशन, कोई भी वीडियो आप देखना चाहते हैं, किसी बात में डिस्कस करना चाहते हैं तो प्लीज़ कीजिएगा, ठीक है? Thank you so much. मेरा वेट कीजिएगा, मैं नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ गाइस। Bye bye.